हुआ हेलो एवरिवन कैसे आप लोग उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे 3.13 और इंट्रोड़क्शन के बाद हमने पीछे लेक्शन पड़ा था कि रोमांटिसिज्म क्या होता है बेसिकल्य के अदर को बताता है जो कि इमेजनेशन और आपके साइंस पर करता है पॉलिंड के अंदर के दोगार उपेरा मेजिक और फोक डाइन्स वर्म जैसे पॉलनाइज और कारूप प्रिंस का ठीक है यूज किया इसको रिज़ेक्ट करने के लिए और लाइग्विज को यहां तक पढ़ने के बाद हम लोग सुरू करते हैं अगला लेक्ट पॉइंट है जो मारा थ्री पॉइंट टू हंगर हार्शीप और पॉपुलर रिवोल्ट मतलब हंगर कहने मतलब आपको भूक आया हार्शीप मतलब का जीवन टफ हो गया और यह सारा करके क्या मना एक आप कभी भी क्या करते है किसी फिद्रो की कोई भाबना नहीं जगाते हैं घर में भी आपको गुछ draining रहा है तो आप कभी भी कुछ भी बोलते नहीं है लेकिन सब कुछ करने के बापजूद भी आपको चीजे नहीं मिल रही है तो आपका जीवन दो रूटी मिलना भी मुश्किल हो रहा है तो आप क्या करते विद्रो का एक बिगुल फुक देते हैं यहां भी यही चीज हुआ हुआ क्या 1830 में आपको याद होगा लुईस फिलि था ठीक है जो की कंजर्वेटिव रिगायम का जो मुनार्किल फॉर्मा बॉर्वन डेनेश्ट था उसको हटाने के बाद रिवलेशनरी के बाद इनको स्टेबिस्ट किया गया और 1830 में जो था बहुत जादा डिप्रेशन का दौर चल रहा था और तेजी से पूरे पॉपॉपॉलेशन हे बढ़ा तो है अधिकर पॉपॉपॉलेशन बरने के बाद अब दूसरा तरफ एक तरफ क्या हो रहा है अनिमप्लेवन बर्नै अब अनिमप्लेयमिट बर्ने के काराण अब गाहों से लोग सहर की तरफ आना सुल कर दिये तो माइडरेशन बर रहा है कहां से फ्रॉम रूलररे अरियास टू अर्बन एरियास अब अब अर्बन एरियास में जा रहे हैं तो वो लोग कहां हो रहे हैं जो स्लम एरिया है स्लम एरिया है वहां पे वो लोग बहुत ज्यादा हो जा रहे है वर क्राउड स्लम यहां बढ़ रहा है सब कुछ बढ़ देख रहे हैं अब पॉपलेशन बढ़ा तो पॉपलेशन बढ़ा जोब चाहिए जोब बढ़ने के जगह पे अनिप्लाइम बढ़ने लगा फिरोजग के अंदर जोब के जगह पर वहां पर क्या है तो स्टिफ कंपेटिशन हो रहा है स्टिफ कंपेटिशन मतलब बहुत टफ कंपेटिशन हो रहा किससे इंगलेंड के इंपोर्ट से कि कि वहां से चीज़ सस्ती आ रही है और यहां पर चीज़े महंगी बन रही है कि वहां पर म कुछ कम हो रहा है फिर उसके साथ इतना से मन नहीं भरा फूड का प्राइस बढ़ गया राइज अफ प्राइस फूड कैसे वह भी देख लीजे राइज फूड प्राइस कैसे हो गया चुकि क्रॉफ फेलियोर हो गया था ठीक है ना तो क्रॉफ फेलियोर हो गया राइज फू समान है और खड़िदने वाले दो है खड़िदने वाले दो है तो क्या करेंगे आपको सस्ता रेट पर चीज़ों को देना होगा दस रुपया दे रहा है आप भी 10 में बेचेंगा तो जल्दी बिखेंगा नहीं तो आपको 8 रुपया कोई 8 में बोला कोई 5 रुपया बोला इसे करके अपना समान को बेचता है लेकिल यहीं खरीदार चार समान के जग़गे लोगं बेरी घ्रटा कर दिये तो लोगों को लगा कि यह इतना है मतलब समान को बढ़ा सकते है चार समान है इतना लोग खड़िदने वाले तो रेट क्या हो जाएगा यह भी 10 रखा हो यह भी 10 रखा यह भी 10 को कोई कम करना चाहेगा लेना तो लेजेने तो चाहिए तो फूट को फिलियो रोगया फूट सौटेज होगया तो अब फूट का प्राइस के हो गया इंकरीज कर गया यह सारा कंडिशन हो गया ठेक है जो लोगों को क्या ले आया इब ब्रिंग ओल्ड़ पीपो लंडी रोट सा सब्सक्राइब करने लोग को लगा यही है इसी कारण यह कंडिशन इतना बुरा हुआ है किसके कारण लुइस फिलिप के कर इसी के कारण कंडिशन बुरा हो रहा है कंडिशन जब बुरा हो रहा है तो लोग क्या कर दिये इसको अब हटाने के लिए हो गया लोग अपना छोड़ के भाग गया अब वो गया तो उसके जगपे फिर देमेकरेटिक फॉर्म फॉर्मेंट आया जो कि इन्युवर्सल सफ रिज के सांच चाला इन्युवर्सल सफ रिज का मतलब राइट वोट वुट धि अदिकार तो फिर फिरीक है उनी को भोड़ देने का अधिकार का लेंडलेश मेल और विमन चाहिए लेंडेड हो ये लेंडलेश हो दोनों का अधिकार नहीं था लेकिन यहां पी नियुवर्सल सप्रेश का डिमोक्रीटिक फॉर्म गवर्मेंट बना गया है इसी बीच अठाराइसों पैतालीस क जो थे कम पैसा देते थे ठीक है एक दिन वो ये परिशान होकर वो कॉंट्रेक्टर की घर की तरफ कुछ किये और पेज नंबर है आपका पेज नंबर 16 ओन जून 4 एट 2 पीम क्राउड बहुत जादे दर तरब जाने लगा कॉंट्रेक्टर की कॉंट्रेक्टर घर पे गया उसका फरनीचर तोर दिया सब कुछ फुरा तहस नहस कर दिया किसी तरह वो जान बचा कि क्या कॉंट्रेक्टर भागा गाहों की और गाहो कोश्कdistर कॉम ति जाने भाड़े ने इस पर एक्षन लिया और टोटल 11 भीवर्ष को क्या कतभी गोली मार डिया ठीक है 11 वीवर्ष को गोली मार दिया तो जो विद्रोश् Shane अउ घया और लेकिन यह जो तो बा रहा थे उनको एसाथ हो गया कि यह हम इसको जादे दिन तक कर से नहीं दबा सकते हैं फिर बात में और चीजे होती है इसको देखेगे चलिशन करते हैं क्या हुआ पहले पॉप्लेशन बरहा पॉप्लेशन बढ़ने के साथ क्या हुआ कंपूटिशन स्टार्थ हुआ सहर के अंदर और क्राव कले अमय गिया हो तीक है उसके बाद एक प्राइस इंक्रीज क्या और यह सारा कंडिशन एक वाइड स्प्रेड एंगर क्रिएट किया लोगों के अंदर यह गवर्मेंट के खिला विजिस फिले किला उनको हटा अठा दिया गया और हटाने के बाद एक देमोक्रीटिक फ़ॉर्मेंट लाया विड़ इन्वर्सल व करने के बाद जो कॉंड़क्टर था वापस सहर में आया और जो अर्मी था उससे मदद मागा और इसके विज में 11 जो वीवर से उसको गोली से मार दिया गया ठीक है यहां तक आसा करता हम आपको समझ में आया होगा ठीक है आपको जल्दी आपको नोट से आपके एप पे के आपको जल्दी आपका नोट से अप्लेट हो जाएगा ठीक है तब तक खुश रहिए सतर करेए जय हिंद्ध